नमस्कार दोस्तों, आज का जो एक ये वीडियो है आपके दिल को खुश कर देगा और आज आपको लगेगा कि इंसानियत हमारे बीच जिंदा है। जो आज हम देखते हैं इतना क्राइम बढ़ रहा है, उस बीच में ऐसे लोग भी उपस्थित हैं, जीवित हैं, जो दूसरों के बारे में सोचते हैं अपनी जान की परवाह किए बिना। तो आज मैं बात करने वाला हूं कि ऐसे ही महान शख्स के बारे में, एक महान व्यक्ति के बारे में जिनका नाम है narayan dabhalkar जी। तो ये जो नारायण जी हैं ये आरएसएस के स्वयंसेवक थे। अपनी जीवन भर इन्होंने वहां पे सेवा की और मरते दम तक इन्होंने जो वहां पे प्रतिज्ञा ली उसका भाई पालन किया। मैं इस व्यक्ति से मतलब सैल्यूट करता हूं और आज इनके बारे में अपन इस वीडियो में बात करेंगे और होनी भी चाहिए। देखो क्या बात है, इन व्यक्ति की तबीयत खराब थी, पिचासी वर्ष की उम्र है। इनका जो परिवार है, इनकी जो बेटी है, किसी तरीके से अपॉइंटमेंट लेती है, हॉस्पिटल में इनको बेड मिलता है। अब आपको पता है कोरोना क्राइसिस चल रहा है, स्थिति बहुत खराब है और मिल नहीं पा रहे हैं, बेड्स नहीं मिल पा रहे हैं। आप अच्छे से जानते हैं इसी की किल्लत के कारण बहुत से लोग आज अपना शरीर छोड़ रहे हैं। तो इनको भाई जब डेट मिलती है ये वहाँ वहाँ पे जाते हैं अपने पिताजी को लेके, और जब ये वहाँ पे पहुँचते हैं बेड के लिए तो वहाँ पे वो देखते हैं एक महिला रो रही होती है जो कि चालीस वर्ष उम्र होती है। उनके बच्चे वहाँ पे रो रहे होते हैं और क्यों रो रहे होते हैं? क्योंकि उनके पति को बेड नहीं मिल रहा होता है। तो ये वहाँ पे उसको देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं कि किस तरीके से भाई हमारे आसपास लोग कितने दुखी हैं। तो इसके ऊपर ये क्या कहते हैं आप सोच सकते हो। इन्होंने ये फैसला किया कि मैंने तो अपनी जिंदगी जी ली, मैंने अपनी जिंदगी जी ली है, लेकिन ये जो बच्चे हैं, जो ये पत्नी है, इनके जो पिता है, पति है, ये भाई जीवित रहने चाहिए, इनको बेड मिलना चाहिए जिससे कि इनकी जिंदगी अभी बहुत है। तो इसका अर्थ समझे आप? इसका अर्थ ये हुआ कि ये अपना बेड उस व्यक्ति को दे रहे थे, यानी कि ये खुद की जान जोखिम में डाल रहे थे। ये कह रहे थे मुझे इलाज की नहीं आवश्यकता है क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी जी ली है, आप उस व्यक्ति को वो बेड दे दो। ठीक है, इसके ऊपर अब ऑब्वियस सी बात है, आप इस तरह की बात करोगे तो नहीं हो सकता। तो कंसेंट ये साइन भी करते हैं, ये बिल्कुल साइन करके देते हैं कि मेरे को आवश्यकता नहीं है, आप उस व्यक्ति को दो, उसको ज्यादा आवश्यकता है। इनकी बेटी से बात होती है, बेटी वही नहीं एग्री करती है किस तरह से, तो नहीं, क्योंकि उनके पिताजी हैं। लेकिन पिताजी के बार-बार जोर देने के बाद उनकी बेटी भी मान जाती है कि भाई पिताजी इतना बढ़िया काम कर रहे हैं, और क्या किया जाता है कि भाई वो बेड उस व्यक्ति को दे दिया जाता है। अब आप सोचो कि एक पिचासी वर्ष का व्यक्ति जिसका भी परिवार है, है ना, और उसकी बुद्धि आप देख सकते हो, उसके जीवन काल में वो कितना सात्विक रहा होगा कि वो ये बात कह रहा है कि भाई आज उस व्यक्ति को दे दो। मतलब वो कितना बड़ा त्यागी है, आप समझ सकते हो। ऐसे त्याग का एग्जाम्पल आज सेट होता है। आज भी हमारे बीच में ऐसे सात्विक लोग उपस्थित हैं जो खुद का ना सोच के, स्वार्थी ना होके दूसरे का सोच रहे हैं, है ना, क्लियर एग्जाम्पल है। तो वो दे दिया जाता है और 3 दिन बाद इनकी मृत्यु हो जाती है। ये आज हमारे बीच में नहीं है। तो ये वाला जो वीडियो है ये इन्हीं को हमने ट्रिब्यूट दिया है इस वीडियो के माध्यम से कि कैसे आज हमारे बीच में लोग उपस्थित हैं। बिल्कुल हैं, ये जो नारायण जी जैसे लोग हैं जिनके कारण ही आज हमारा जो समाज है, आज हमारी जो संस्कृति, आज जो हमारा भारत देश है टिका हुआ है, इन्हीं के जैसे लोगों के द्वारा। तो दोस्तों मेरा तो सल्यूट है और मैं चाहूंगा आप सब लोग भी इनको ट्रिब्यूट दें, है ना। तो हरे कृष्णा महामंत्र बोलेंगे हम, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आज जो यूथ है जो इस वीडियो को देख रहा है वो भी कुछ सीखेगा, वो भी अपने जीवन में ऐसी सात्विकता लाएगा, ऐसी पॉजिटिविटी लाएगा कि हम दूसरों का सोचें, ना कि खुद के स्वार्थ में हम इतने अंधे हो जाएं कि हमें दू-, दूसरे का दुख ना दिखाए। ये, ये होता है, हम खुद की खुशी में इतने अंधे हो जाते हैं कि दूसरा कितना तड़प रहा है, हम उसको कितना कष्ट दे रहे हैं वो देखना बंद कर देते हैं। तो ऐसी चीज ना हो। बाकी ये मिसाल है और ये इतिहास में दर्ज रहेगी। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही है। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप मेरे को Facebook, Twitter, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। जय हिंद।